मैं सभी का स्वागत करता हूँ सबी पत्रकार होगा बेरी गुड इवनिंग नमस्कार आप सब को आज के बीपी में मेरे साथ मेरे सयोगी महंद्र घुप्ता जी है जो की एग्जीबुट डेरेक्टर रेलवे रेक्रिप्रेप्डन बोर्ड है जो मेरे साथ इसमें काभी important काम सबस्योग सबस्योग निभा रहे हैं आप सब को यह सुचित करना जाता हूं कि रेलवेज इतने बड़ी रूप में रेलवेज बहुत बड़ा employee है जैसा भी हमारे साथी ने बताया कि रेलवेज ने यह CPT computer based test बहुत पुराना नहीं है कि रेक्रूट्मेंट्स हैं उनको complete करने के बाद अब हम दूसरे चरण में हैं और इस बार हम लोग तीन चरणों में यह परिक्साइं कर रहे हैं और यह परिक्साइं जो हैं पहली है anti-bc categories की दूसरी है isolated and military categories में और तीसरी है level one categories में और हम लोग इस परिक्साओं में इन तीन परिक्साओं में जो तीन लग लग उसमें हो रही हैं चरणों में यह exam कोबिट के माता माताद हो रहा है क्योंकि कई परिक्साओं की भी चिंता थी और कई उसका भी यह था कि वह यह कितने दुन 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 कार्व कर रहे हैं तो फाइनली हमने चैलेंज को लिया और इस चैलेंज को हम आगे बाद हैं तो फुल मिलाके हमारे पास जो मैंने आपको बताया जो पहला इंतान हो रहा है वो है आइसुलेटर इनिस्ट्रिक्रीज का जिसमें स्टैनो टीचर्स टांसलेटर्स आदी हैं इसमें हमारे पास कुल वेकेंसियां हैं 1663 और कुल कैंडिड़ जो आपके हैं अपने हो वह हैं एक लाग तीन अजार उसके बाद दूसरी कैंडिक्री जो है वो नौन अपरलर कैंडिक्री जिसको हम एंटी बीसी कहते हैं आप लोग भी इसको एंटी बीसी की नाम से जानते और पहरी वाली परिक्से जो है इसलेटेड निस्ट्र कैडिक्री की वो हमने 15 दिसमबर से 18 दिसमबर के बीच में उसको रखा है और जो नौन टेक्निकल पॉबलर कैडिक्री की एक्जाम है इसको अभी हमने 28 दिसमबर से सुरू करना है और इसमार तक यह जाएगा क्योंकि पॉइंट्समेन हैं और और बी कई लेवल वन की पोस्टे हैं जो इसमें होगा और कुल इसमें पदू की संग्या है एक लाग तीनजास साथ सो उनसट उनसट और कुल मिलाके इसमें कैडिन हैं जो रिस्टर हुए हैं एक और पंदरा लाग और इनका सीवीटी हमने अप्रे तो कुल मिलाके जो अभी हम पहले जो प्टरीक से अुछ हो रहा है उसमें अक्टरी। बीच अक्टोबर के बीच में प्लाइन है. हम पंदर अक्टोबर से बीच अक्टोबर के बीच में है. लिए अच्छा हम लोग जो हैं इसमें COVID-19 गैडलाइन को एस्टिकले फॉलो करेंगे और हमने इसमें कैंडिडेट को उनके एक्जाम सिटी डेट के बारे में उनकी टेवल अथरुटी के बारे में 5 दिसंबर से उनको लिंक देज दिया है इसके बारे में सोधैर उनको यह सारी सुचना है पूर्वे में हो कि वो किस सेटीमन का एक्जाम होगा अब इस सेंटर इसको पता नहीं होता है उसके बार बार बताएंगे कैसे बता लागेगा और डाउनलोडिंग आई है वो अपना ट्रेवल डॉकमेंट जो है जैसा सेसी के अजिए होते हैं उनको हम लोग पासेज देते हैं तो आपने ट्रेवल डॉकमेंट पांध दिसंबर से डाउनलोड कर रहे हैं और जो ये कॉल लेटर्स हैं वो हमें आज 11 अरी को चार बज़े से वो इनको ये कॉल लेटर भी आज डिस्पैस के नहीं सुरू कर देंगे और हमने सभी इसाथ इस पर प्रक्योजायर इसे पराफिको प्रक्यों को यी पता आया है कि वह आगे की सुचना या कोईी कि यह पंदर तारिक से जो एक्जाम हो रहा है इसमें एक लाग कंडियर्ट हैं और हम लोग ने 354 सेंटर्स की हैं और यह कंडियर्ट जो हैं लाडली इनको सब जो लोग लोग वह उनको कोई सब्सक्राइब हो यह उनको कोई अखिलिप ना हो यह एक्जाम डोग है यह उनको लोग एक सोबीस मिनट के आप जो लोग आप डियंग लोग हैं उनको आम लोग 110 मिनट लेंगे और वो जो है इसक्राइब के साथ उनको 120 मिनिट मिलेगा और ये एक्जाम जो है पहली सिफ नौ बजे सुबह सुरू होगी और दूसरी सिफ डेड़ बजे होगी तो अरे मैं आप भी बताना चाहरा था कि पहली सिफ का गेट ओप्रिंग टाइम नौ बजे होगा और गेट क्ल गेट कोड़ लेगा उसका और गेट क्लोजिंग जो है वो जहां बेजी हो जाएगा और तीन बजे से एक्जाम होगा और अगले स्रेट में मैं देख रहा हूं दिखाऊंग आपको कि कैंडिएट समय जो एक लाक पचिस आर यह लाक पचिस आर यह कितना है यह इसलेट होग किस तरह के से के सिंपराँतों है किस पुआ है वाप पो इसकी जानकारी मिल जाएगी इससे उत्तरफ़तीस में सब से ज़यादा के आर एक्ज़ से कम है यह दिखना थिस ठीग में है जो आवर्णी क्वान सब से कम हैं तो यह तो आ किस टills के सी पर अफ्लिकेंट है तो हमारी पहला प्रियास यह है कि जहां जिस प्रदेश के हम हैं उनको उहीं पर अपर रसाएंगे हैं और इसको कराना तो उसमें जो कुछ डिमिनिम्ल डिस्टेबेंस अपर रहें और निफा नहीं होगा जादा जादा हम कहीं पर यहां पर हम ओवरनेट जर्णी कर रहेगा क्यूंको एक मैञजिम कर रहेगा हैं उनको लोग दिविंग्लों हैं या जो मेलाक्तिवगी हैं उनको हम लोग ने उनके गिरहर प्रदेश में ही समझित किया हुआ है यहां जहां पर हमने अपने जो ट्रांस्पोर्ट्रेंग डिरेक्टरिड है उनको उनकी ट्रेवल रिक्वार्मेंट हमको बता दी है और जहां जहां ज़रोत पड़ेगी और जहां जहां पर फिजबर होगा वहां पर हम लोग स्पेशल ट्रेनेंग लिए चलाएंगे हमने सभी चीफ सेक्रिडरी को स्टेट्स में उनको उनका संग्यान में इस बात को लाए हैं हमारे अध्यक्स मौदे ने उनको लिखा है कि वो जो हमारे RRBs हैं, जो railway recruitment boards हैं, जो railway वर्ती परचत हैं, तो उनको वो उचित वहां लोकल administration को यह यह आदेश दें या उनको यह सुझाओ दें, कि उनको उचित support दिया जाए और उनको इससे कि smoothly यह exam एंड़ पर सके. एक और इस में आप जाएंगें, इस CBD exam में या इस methodology में, हम लोग पुरा प्रियास कर रहे हैं, कि हमारे जो first timers हैं, जो लोग ने पहले इस तरीका को एक्जाम नहीं दिया है, उनको भी किसी तरीके की असुदा नहों, तो हम लोग ने उनको एक link प्रोवाइड दिया है, जहां प्रियास के लिए, यह उपलब्द कराई है, यह उपलब्द कराई है, तो कंडियेट्स जो हैं, उनको हम question paper और इसके अलावा, यह हम और भी सुनिस्टत करनाई के लिए, यह हर तरह से transparency हो, और question, जो question paper है, कंडियेट्स का, वो उसको दिखाया है, उनको उपलब्द होगा, answer modulate along with correct answer keys, उन्होंने क्या answer दिया है, और उसकी answer keys actually क्या है, यह exam के बाद उनको उपलब्द करादी जाएगी, इससे किसी तरह यह भी कोई ambiguity किसी के अडियेट्स में ना रहे है, और यह भी हमने उनको सुलिदा दी है, कि अगर वो कहीं पर उनको किसी जीज में वो सामाती न कोई corrections गलत हैं, या कुछ questions हैं के तो वो आपने objection देश कर सकते हैं, और जैसा कि आपको बता है, रेल्वे ने आप जो इंटर्व्यूस होते थे, वो सब खताम कर खतम कर दी हैं, तो इन exams में, जो यह CBT exam है, इसकी performance ही, प्लस जो medical और बाकी चीजह होंगी, बाकी यही इनके parameter तो कोई description नहीं है, तो सारी transparency इस exam में रहेगी, इस exam में हमने integrity जो है, high level की integrity रखने के लिए, यह क्या लिखा है, कि बाइमेट्रिक और फोटो केप्चर पर exam, यह सुद्धा दी है, कि जो exam से पहले, बाइमेट्रिक और फोटो केप्चर जो है, वो जो हमारे exam नहीं जहां प आपने इस तरह की घटनायद देखे हैं, जहां पर दूसरे कंडियेट अपिर हो जाते हैं, बाद में काफी law order situation हो जाती है, यह प्लिस कंप्रेंड हो जाती हैं, तो उससे हम लोग ने पज़ने के पुरा परियास किया है, और जो कंडियेट का फोटो होगा, वो कंडियेट क स्क्रीम में डिस्प्ले होगा, यहां पर सीसीजी ने सर्विलियन्स भी होगी, और कमांड सेंटर में रियर टाम वनिटरिंग भी होगी, और जो कंडियेट जो उनके जवाब होंके, वो सेंट में कैप्चर रहेंगे, और वो 128 बिट इंक्रप्शन में रहेंगे, इससे कि व हमारे पास हर केंडियेट का डिटेल ओडिट ट्रेल अविल अविल होगा, तो यह आपको यह जानके वड़ी गुजी होगी, कि RRB हमारी हमारी टोटली कमिटेट हैं, कई दिनों तक लोग ने डे और नाइट काम किया है, यह पूरी प्रोसेस हम लोगे पिलिए एक नही एक इसमें कही हमारे RRB के चेर्में इंवालते हैं, प्री बिट्स के रिस्पेज में, बिट डोकिमेंट बनाने में, पोस बिट्स में, तो यह बहुत इसमें खाफी काम हुआ है, और हर प्रियास किया गया कि जिससे कोई किसी तरी के की, किसी को ना तो सुदा हो, और ना कोई क ऐर से टैंपरिकरशन, फोस लिया जाएगा, इनका प्रैस्क्राइब टेमपरिचीर्ण, जो प्रिडॉकॉल के साथे टैंपरिकरइब लिटकॉल से जाला का ते तो इनको को एक्जान् से डिसल लाग किया जाएगा, और उनको पुर सुधिघूल kepada एक अगजान ऐसा। कि उनका चांस अगर उसे इन टेपरेजर आ जाता है यह प्रियास होगा कि उनको रिचेडूल करके दूसरे दिनके शेडूल किया जाएगा और इसकी सुचना उनको प्रियास पर उसे दी जाएगे समय पर दे दी जाएगे यह इस एक्जाम में कैंडिल्ड इंड्ट को पेहनना है वो अपना पेस मास पैने कर आएग और यह दे लिए ह्या है कि उनको कोई कोई कर साथ कि उसक्त का यह कोई समय साथ अगर ऐसा वो नहीं करेंगे तो उसके बेर आपको एक्जाम में नहीं किया जाएगा यहां तक क्राउड मेरेजमेंट डाइस सिस्टम है टोटल प्रोपर्ब जो कोविट मेरेजमेंट का जो प्रोटोकॉल है वो फोलो किया जाएगा वो मेंडियर्ट से एक्जाम लैप्स तक जिस तरीके से है वो सब करलव कोई कमी नहीं रखे जाएगी और हर सिट के बाद एक्जाम जिसे मैंने आपको बताया था कि दो सिट में होगा हर सिट के बाद एक्जामनेशन सेंटर को सेनिटाइज के जाएगा जिससे कि दूसरे सिट वाले लोगों को कोई तक्रिफ ना हो और किसी तरीके के कोई आसुदा ना है ना हो और किसी को यह संग्यान में न रहे कि या किसी को इस तरीके का अनिस्टता ना हो कि भी क्या होगा उनका करके तो इस तरही के से हमने जितने भी रिलेवेंट प्रोटोपॉल्स हैं, गाइडलाइन्स हैं, उनको हम लोग 100% कंप्लाइ कर रहे हैं कर दिलग में आफी जितने में जितने अलगाय हम शुछी तरह से कहने कि और प्रोटोपॉलुल्स कामानों उप New classroom को और प्रोटोपॉलस को सितने इस अजितना प्रोटोपॉल्स हं इसके साथ साथ मैं आप उसे भी पर से एक बार आपके संग्याने परोलाना चाहूंगा कि हमने 2018 में भी